देखिए उस उस अलायंस में बहन मायावती बीएसपी की नहीं है।
तो आपने दोस्तों अभी अभी सुना AIMIM अध्यक्ष asaduddin Owaisi साहब को। ओवैसी साहब यहां क्या बोल रहे हैं? ओवैसी साहब कह रहे हैं कि जो इंडिया गठबंधन है उसमें बसपा सुप्रीमो को शामिल नहीं किया गया है। और दोस्तों मैं ये बात कितनी बार इस मंच पर बोल चुका हूं, मैंने तो हमेशा कहा है कि इंडिया गठबंधन एक अधूरा गठबंधन है। अधूरा इसलिए क्योंकि ना इसमें बसपा सुप्रीमो को शामिल किया गया है और ना ही ओवैसी साहब को शामिल किया गया है। और इस अधूरे गठबंधन के साथ ये लोग चले हैं बीजेपी को सत्ता से हटाने। आपके पास बड़े-बड़े प्लेयर नहीं हैं, आपके पास दलित मुसलमान समीकरण ठीक से बना नहीं है, और आप स्पेशल 26 करके लोगों को गुमराह करके जनता को बेवकूफ बनाकर कि हमने इंडिया गठबंधन बनाया है, आइए मोदी को हरा दीजिए, क्या ये चलेगा? क्या जनता नहीं देख रही है कि इसमें दो बड़े प्लेयर नहीं हैं? मैं तो ये बार-बार कह रहा हूं कि ये दलित मुसलमान बिना कैसा गठबंधन, इंडिया गठबंधन अगर आपने बनाया था तो ये गठबंधन इतना समावेशी क्यों नहीं है? 23 जून को जब पहली बार इंडिया गठबंधन की बैठक हुई थी तभी सबसे बड़ी गलती कर दी थी बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने। अगर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार समेत तमाम लोगों ने अगर बहन जी को निमंत्रण दे दिया होता तो आज ऐसे हालात नहीं पैदा होते। आज ओवैसी साहब को बुला लिया गया होता तो ओवैसी साहब को यह नहीं कहना पड़ता कि यह अधूरा गठबंधन है। और यहां तक कि दोस्तों ओवैसी साहब इंडिया गठबंधन को क्या कहते हैं, वो ये कह रहे हैं कि इंडिया जो गठबंधन है वो बड़े चौधरियों का क्लब है जो हमें दिन रात गाली देते हैं। अब आप देखिए ना, ओवैसी साहब को यही लोग क्या बोलते हैं, बीजेपी की बी टीम है। मायावती जी को क्या बोलते हैं, बीजेपी की बी टीम है। अरे भाई, अगर ये लोग बीजेपी की बी टीम होते तो फिर क्या मंत्री नहीं बन जाते जाकर? बीजेपी के सरकार में जाके मंत्री नहीं बन जाते? दरअसल जो कह रहा है कि बीजेपी की बी टीम, वही दरअसल मुझे तो लग रहा है वही मुखौटा बना फिर रहा है और अपने आप को बचाने के लिए वो पहले ही ऐसे बयान दे रहा है जिससे उसे कोई बोल ना पाए। तो ओवैसी साहब यहां पर कह रहे हैं कि इंडिया गठबंधन बड़े चौधरियों का क्लब है। और दोस्तों एक चीज मैं आपको बताऊं, देश की स्थिति आप देखिए, पहले देश को सोचिए, देश के बारे में सोचिए। हमारे देश को आजाद हुए 75 वर्षों से ज्यादा समय बीत चुका है। कहने को तो अमृत काल चल रहा है, आपको पता है देश कौन चला रहा है? कांग्रेस पार्टी ने 60 से 65 साल तक देश पर राज किया। अब बीजेपी राज कर रही है, 18 साल तक बीजेपी ने देश पर राज किया। क्या देश को सिर्फ कॉंग्रेस-BJP ही चाहिए?
क्या सिर्फ देश को कांग्रेस और बीजेपी ही चलाएंगे? ऐसा अब नहीं होगा दोस्तों। ओवैसी साहब कह रहे हैं कि अब ऐसा नहीं होगा, हमें ना तो कांग्रेस चाहिए ना तो बीजेपी चाहिए। अगर इस देश का सही मायने में विकास करना है तो हमें तीसरे मोर्चे की जरूरत है।
इस देश को एक थर्ड सरकार की जरूरत है, तभी इस देश का कुछ सही मानों में हम लोग कुछ काम कर सकेंगे।
मैं क्या कह रहा हूं, ओवैसी साहब मायावती जी के लिए सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं। जब इंडिया गठबंधन में बहन जी को शामिल नहीं किया गया तो वो काफी नाराज दिखे, उनको भी शामिल नहीं किया गया, जाहिर तौर पर नाराजगी होगी ही। लेकिन अब देखिए तीसरे मोर्चे की वो बात कर रहे हैं। ओवैसी साहब को यह पता है कि तीसरे मोर्चे का देश में नेतृत्व कर कौन रहा है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, बसपा सुप्रीमो ने 2024 के लोकसभा चुनाव में अकेले लड़ने का ऐलान किया है। और मैंने आपको बहुत पहले ही खबर बताई थी कि तीसरा मोर्चा बन रहा है। कहा तो यह जा रहा है कि यह मोर्चा बीएसपी के नेतृत्व में बन रहा है, बीएसपी सुप्रीमो इसको लीड कर रही हैं, बहुत सारी पार्टियां इसमें शामिल हो चुकी हैं। एक वीडियो भी हमने इस पर तैयार किया था, करीब करीब 9 से 10 दल इसमें शामिल हो चुके हैं। और तीसरे मोर्चे की सबसे फेवरेट पार्टी है AIMIM, क्योंकि दोस्तों ओवैसी साहब अब तीसरे मोर्चे की सरकार चाहते हैं, वो बीजेपी कांग्रेस से छुटकारा पाना चाहते हैं। क्योंकि आप सोचिए संविधान को लागू हुए कितना साल हो गया, क्या सही मायने में बाबा साहेब का संविधान धरातल पर लागू हुआ? मेरा सीधा सा आपसे सवाल है, क्या लागू हो पाया? नहीं लागू हो पाया। संविधान लागू होना तो आप छोड़ दीजिए, संविधान को तो अब बदलने की बात कर रहे हैं लोग। ये लोग कहते हैं हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, संविधान नया लिखा जा रहा है, ये लोग नया संविधान लिखने की बात कर रहे हैं, ये संविधान की प्रतियां जलाते हैं, ये हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं, ये मनुस्मृति की वकालत करते हैं, ये लोग क्या संविधान लागू करेंगे? दोस्तों संविधान तो वही लागू करेगा जो अंबेडकरवादी है, जो संविधान को कुछ जरा सी चोट आ जाए तो आग बबूला हो जाता है, उसे दुख होता है, वो अंबेडकरवादी। तो क्या अंबेडकरवादी कोई देश का प्रधानमंत्री बनेगा? और इस समय सबसे बड़ा अंबेडकरवादी नेता बीएसपी सुप्रीमो को माना जा रहा है। जाहिर तौर पर आइडियोलॉजी जो है बीएसपी की क्या है? अंबेडकरवादी विचारधारा, जो हिंदुत्व विचारधारा का डटकर मुकाबला करती है दोस्तों। और ना सिर्फ इसकी अंबेडकरवादी विचारधारा है, बल्कि ये पार्टी देश में अपना एक मजबूत जनाधार रखती है। आप सोचिए 12 से 13 राज्यों में इसका अपना जनाधार है, देश की सबसे बड़ी तीसरी पार्टी है, राष्ट्रीय पार्टी है। और ऐसे में बसपा सुप्रीमो से बड़ा चेहरा फिलहाल प्रधानमंत्री पद के लिए नजर नहीं आ रहा है। हो सकता है आप लोगों को यह बात ना पचे, लेकिन मैंने जो एनालिसिस किया है, तमाम चेहरों को आप उठा के देखिए ना, आप देखिए ना, बीएसपी पार्टी को अगर आप समझेंगे, बीएसपी कोई पार्टी नहीं है, बीएसपी एक आंदोलन है और सच्चाई को स्वीकार करना चाहिए। तो दोस्तों अब बड़ा सवाल यह है कि जिस तरीके से ओवैसी साहब मायावती जी के साथ आने की कोशिश कर रहे हैं, क्या उत्तर प्रदेश में, क्या उत्तर प्रदेश में बीएसपी और AIMIM का गठबंधन होगा? क्या जिस तरीके से हाथ बढ़ा रहे हैं ओवैसी साहब, मायावती जी भी उत्तर प्रदेश में उनके साथ गठबंधन करेंगी? क्योंकि दोस्तों बिहार में दोनों एक साथ गठबंधन कर चुके हैं और उस गठबंधन का नतीजा भी सुखद रहा था। और इसीलिए दोस्तों उत्तर प्रदेश में गठबंधन बेहद जरूरी है। देखिए दोस्तों, आपको समझना यह पड़ेगा कि AIMIM और बीएसपी साथ क्यों आएंगे। मैं देख रहा हूं कि लगातार ओवैसी साहब हर मंचों से, हर मंचों से मायावती जी की तारीफ कर रहे हैं। वो बहन जी को देश की सबसे बड़ी लीडर बता चुके हैं, दलित वोट बैंक की मालकिन बता चुके हैं। यहां तक कि एक चैनल के कार्यक्रम में ओवैसी साहब गए तो वहां पर पूछा गया कि आप बताइए कि अल्पसंख्यकों का हमदर्द कौन? तो जानते हैं उन्होंने, उन्होंने मायावती जी का उसमें नाम लिया था। और एक सॉफ्ट कॉर्नर है, क्योंकि ओवैसी साहब मायावती जी को देश की सबसे बड़ी नेता मान चुके हैं और उन्हें ये बात समझ में आती है कि संविधान का रक्षक कौन है। तो दोस्तों अब तीसरा मोर्चा जब बन रहा है, तीसरे मोर्चे की ताकत क्या होगी? क्या तीसरा मोर्चा कमाल कर पाएगा? तीसरा मोर्चा क्या सफल होगा? सफल तभी होगा जब उसमें एक समीकरण काम करेगा। समीकरण क्या है? दलित मुस्लिम समीकरण। यही वो समीकरण है जिसने लोगों को सत्ता पर पहुंचाया, लेकिन अपने लोगों को कभी सत्ता पर नहीं पहुंचाया। सोचिए, 44% वोटर हो जाते हैं दलित मुसलमान समीकरण में। अगर ये एकजुट हो जाएं, एकजुट हो जाएं तो आप समझिए हवा हो जाएंगी बीजेपी कांग्रेस। तो ये तीसरे मोर्चे की ताकत तो है, तीसरे मोर्चे में ताकत है और इस ताकत में और ज्यादा इजाफा होगा जब दलित मुस्लिम एकजुट हो जाएंगे, क्योंकि दलित मुसलमानों का वोट इस समय बिखरा हुआ है। मुसलमानों ने उत्तर प्रदेश में 2022 के विधानसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी को भर भर के वोट दिया था।
और आप समझ रहे हैं, तो दलित मुस्लिम जो बिखरा हुआ है, अगर ओवैसी और बहन जी एक साथ आते हैं तो जाहिर तौर पर ये जो बिखराव है उसमें कमी आएगी, संगठित हो पाएंगे दोनों। तो दोस्तों मुझे लगता है कि अब ओवैसी साहब ने हाथ बढ़ा दिया है, जल्द ही मायावती जी और ओवैसी साहब साथ होंगे। 2024 में दोनों उत्तर प्रदेश में खास तौर से हाथ मिलाकर चलेंगे और तीसरा मोर्चा बहुत ज्यादा मजबूत होगा। देखिए, तीसरे मोर्चे की अगर देश में सरकार बन गई दोस्तों, तो यकीन मानिए अगर कोई अंबेडकरवादी, अंबेडकरवादी अगर देश की सत्ता पर काबिज हो गया, आप ये भी जानते हैं कि हमारे देश को अभी तक दलित प्रधानमंत्री नहीं मिला है। दलित मुस्लिम ये लोगों को सत्ता तक पहुंचाते हैं, लेकिन ये, ये लोग अभी तक संगठित नहीं हो पाए और शायद इसीलिए ये सपना अधूरा है। और मैं यकीन से कह सकता हूं दोस्तों, अगर कोई अंबेडकरवादी इस देश का प्रधानमंत्री बनता है तो सही मायने में जो हमारा संविधान है, जिसे अभी तक लागू नहीं किया गया, बदलने की बात हो रही है, सही मायने में बाबा साहेब का सपना तभी साकार होगा जब अंबेडकरवादी, कोई अंबेडकरवादी देश की सत्ता पर काबिज होगा। तो दोस्तों ओवैसी साहब ने हाथ बढ़ा दिया है, अब बहन जी के हाथ बढ़ाने का इंतजार है। आपको क्या लगता है, क्या ओवैसी और बहन जी हाथ मिलाएंगे? क्या दोनों का गठबंधन होना चाहिए? दोनों के गठबंधन करने से क्या फायदा होगा? तो इन सवालों पर दोस्तों आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स खुला है, आप अपनी राय दीजिए, हमें आपकी प्रतिक्रिया का बेसब्री से इंतजार रहेगा। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, सहयोग करिए, वीडियो को जन जन तक पहुंचाइए जिससे बहुजन समाज जागरूक हो। जय भीम, जय भारत, जय संविधान।